अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. और आज के इस वीडियो में आपको Capital Smart City में Overseas Central के अंदर जो एक ring road बन रहा है, जिस ring road के ऊपर मेनली जो फोकस्ड है वो है आठ मरला और चार मरला कमर्शियल प्लॉट्स में। इस वीडियो में कि जिन मेंबर्स ने Overseas Central में चार मरला और आठ मरला कमर्शियल प्लॉट जिनकी बैलेटिंग हुई थी, आठ मरला कमर्शियल प्लॉट बेसिकली दो जगह पे थे। एक थे चार सौ फुट रोड पे जो सोसाइटी ने मोस्टली प्लॉट रिजर्व किए हैं और बाद में उसको लेटर स्टेज पे लॉन्च किया जाएगा। जो आठ मरला कमर्शियल प्लॉट 180 फीट रोड ring road पे थे, उसका सोसाइटी ने बैलेटिंग कर दी थी, उसका प्रॉपरली आने वाले दिनों में पोजेशन भी ऑफर हो जाएगा। तो इस हवाले से उसके हवाले से अपडेट चार मरला और आठ मरला कमर्शियल प्लॉट जो internal ring road overseas central 180 feet road wide पे प्लॉट वाक़ हैं, उसके हवाले से इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। अगर आप एक महीना पहले साइट का विजिट करें, यानी मिड ऑफ जून 2022 को विजिट करते साइट पे, तो आपको यही जो रोड है इस रोड पे कुछ चीज़ें मिसिंग नज़र आती हैं। नंबर वन, इस रोड का सिर्फ लेआउट प्लान ड्रॉ हुआ था, उसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ था। और साथ साथ इस रोड पे जो है बाकी डेवलपमेंट जो थी वो मशीनरी स्टैटिक थी। अभी जो मैंने विजिट किया था साइट पे, क्योंकि अभी ईद की लीव्स चल रही हैं तो अभी साइट पे ऐसा कोई मशीनरी एक्टिव नहीं है। बहरहाल यहाँ पे अगर आप साइट पे विजिट करते हैं, जो इंटरनल ring road बनता है Overseas Central का, उसकी ब्लैक टॉप और जो प्रॉपरली आगे कारपेटिंग काम है उस पर काम का आगाज़ हो गया है। इस रोड की length around six kilometre plus minus की है। और इस रोड पे अगर let's say इसकी मैं पोजीशन की बात करूँ, अगर अगले तीन से चार महीने में इसका पोजीशन आ जाता है तो जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट आज तक की हिस्ट्री में smart city के मेंबर्स में जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा वो होगा चार मरला और आठ मरला कमर्शियल प्लॉट को, इररिस्पेक्टिव कि आपने किसी भी रेट पे बुक किया हो। रीज़न उसकी ये है कि मोटरवे से बिल्कुल एडजस्टेंट आपको यहाँ से मोटरवे की क्लियर विजिबिलिटी मिलती है। आपको जो ऑपोजिट साइड पे लैंड नज़र आ रही है और जो एक रूट नज़र आ रहा है जहाँ से मोटरवे क्लियर विजिबिलिटी है, इस रोड से एक्सेस है। उसके ऑपोजिट साइड पे जो लैंड है वो सारी की सारी लैंड जो है वो मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस के लिए रिजर्व्ड है, यानी कि जीकी के लिए रिजर्व है, न्यू टेक के लिए रिजर्व है, इसके अलावा हॉस्पिटल के रिजर्व है, एनडीयू के लिए रिजर्व है। इस एरिया में सारा जब यूनिवर्सिटीज़ आएंगी तो यहाँ पे फुटफॉल जो कमर्शियल प्लॉट्स के लिए होगा वो मोर देन एक्सेसिव होगा। जितना आप कमर्शियल के लिए फुटफॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं उससे बहुत ज़्यादा कमर्शियल का फुटफॉल यहाँ पे ऑलरेडी साइट पे मौजूद होगा। Because जो स्टूडेंट्स होंगे, हॉस्पिटल होगा या यूनिवर्सिटी यहाँ खुलती है तो यहाँ पे उनके लिए एक्सेस और कम्यूट करना बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। तो इस ring road की इस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। यही ring road आगे लीड करती है हार्मनी पार्क Overseas Central की तरफ, और बाकी जो ब्लॉक्स बनते हैं लेफ्ट साइड पे जितना है वो Overseas Central है, जिसकी टाइम मैं बाकी सेपरेटली वीडियो बना दूंगा block to block. For the time being ये वीडियो स्पेसिफिकली इस ring road के हवाले से है। इस ring road की एक दूसरी खा, खास बात यह कि इस ring road का पोजीशन देने का आने वाले दिनों में तकरीबन दो से ढाई महीने में जब यहाँ पे प्लॉट्स का पोजीशन ऑफर किया जाएगा तो जो भी मेंबर्स यहाँ पे शुरू में पोजीशन पाएंगे तो उनको डेवलपमेंट चार्जेस पे भी सोसाइटी की तरफ से डिस्काउंट की ऑफर मौजूद होगी। ये मैंने सोसाइटी से सेल्फ कंफर्म किया है कि जो भी मेंबर्स अर्ली स्टेज पे, यानी कि जो अर्ली बर्ड्स होंगे, जो पहले पोजीशन यहाँ पे अप्लाई करेंगे, सोसाइटी की तरफ से उनको डिस्काउंट की भी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट चार्जेस में फिजिबिलिटी मिलेगी।
याद रहे डेवलपमेंट चार्जेस कमर्शियल प्लॉट पे साढ़े पाँच लाख पर मरला रेट के हिसाब से आपको से चार्ज किए जाएंगे। चार मरला कमर्शियल प्लॉट पे बाईस लाख के चार्जेस होंगे, आठ मरला कमर्शियल प्लॉट पे फोर्टी फोर लाख के डेवलपमेंट चार्जेस होंगे। तो इन चार्जेस में अगर आपको बड़ा डिस्काउंट मिलता है, प्लस आपको डेवलप और पोजेशन प्लॉट ड्यूरिंग इंस्टॉलमेंट मिलता है, और वो भी इतनी प्राइम लोकेशन पे जहाँ से आपको डायरेक्ट एक्सेस यानी कि डायरेक्ट विजिबिलिटी है मोटरवे एम टू की। तो यहाँ पे जो भी कंस्ट्रक्शन करेंगे या ऑफिस खुलेंगे या जो भी ब्रांड्स आएंगे, उन ब्रांड्स के लिए एक बिल बोर्ड की जैसे वर्थ होती है। अगर आप रिंग मोटरवे पर जाते हैं और आप बिल बोर्ड का रेट चेक करते हैं तो बिल बोर्ड आपको तकरीबन एवरेज मंथली जो बिल बोर्ड का रेंट है that is around two million rupees per month. तो इमेजिन करें यहाँ पे ग्राउंड प्लस फाइव की बिल्डिंग बनी हो, उस बिल्डिंग पर ब्रांडिंग हुई हो, तो वहाँ से आप कितना ज़्यादा जो कमर्शियल प्लॉट के ओनर्स हैं कितनी ज़्यादा इनकम वहाँ से पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं। और ये इनकम रेंट से हट के होगी। और आप यहाँ पे अपनी प्लाजे के ऊपर बिल बोर्ड जो लगाते हैं, बोर्ड वगैरह लगाते हैं, वो सेपरेट होगा। बहरहाल अभी आगे जाकर मैं चीज़ें आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इस ring road का आने वाले दिनों में क्या एस्पेक्ट्स होंगे फ्यूचर में। इसका मैं आपको लेआउट प्लान और प्रॉपरली जो मैप और गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से कि ये एरिया इस वक्त कहाँ लोकेट करता है और उसमें तमाम डेवलपमेंट की चीज़ों के हवाले से आपको बाकी डिटेल्स मैं गूगल अर्थ लोकेशन और मैप की मदद से आगे एक्सप्लेन कर देता हूँ। इस वक्त अपनी पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है बेसिकली इस रोड के हवाले से है। ये Overseas Central का जो ring road है, इस ring road की अच्छी बात यह कि पूरे ये मास्टर प्लान को कनेक्ट करता है। अगर आप इस ring road के अलाइनमेंट देखें तो ये पूरा ring road ऊपर से होता हुआ, यानी कि पहले Overseas Central की बैक साइड पे है और Overseas Central की बैक साइड से फिर आपके आ जाता है सिलिकॉन वैली की बैक साइड पे, then Harmony Park Overseas Central की बैक साइड, then आगे जाके फिर ये जो मज़ीद सिलिकॉन वैली से आगे एक्सटेंशन पे चीज़ बनी हुई है, रेंजर्स बुलेवर्ड हाइट्स हो गया, उसके अलावा कैपिटल थीम पार्क हो गया, इससे होते हुए यहाँ से पूरा क्रिस्टल लेक और ये जो बिजनेस पार्क है इसके सेंटर से होता हुआ फिर Executive Block में एंटर हो जाएगा, Executive Block से फिर आगे Overseas Prime and then Overseas East. ये वाला जो ring road है इसके हवाले से ये वीडियो है। मैं मास्टर प्लान को ज़रा लाइट करता हूँ और आपको Overseas Central का सिर्फ प्लान दिखाता हूँ ताकि आपको चीज़ें काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएँ। ये Overseas Central का मास्टर प्लान है और इस पर जो चार मरला और आठ मरला कमर्शियल प्लॉट जिनकी बैलेटिंग हुई है, अगर मैं इस स्पेसिफिकली स्ट्रीट की बात करूँ, वन सेकेंड, ये स्ट्रीट की बात करें तो इस स्ट्रीट पर जितने प्लॉट्स की बैलेटिंग हुई है उन तमाम प्लॉट्स को आने वाले दो से ढाई माह में सोसाइटी की तरफ से एक्सपेक्टेडली पोजेशन ऑफर हो जाएगा। वो मेंबर्स ब्लॉक ए से लेके ब्लॉक एफ और डॉक्टर एनक्लेव तक जितने मेंबर्स होंगे उनके पास ये ऑप्शन होगा कि वो यहाँ पे न्यू टेक यूनिवर्सिटी और न्यू टेक के मेन स्टूडेंट हॉस्टल के सामने और जो बाकी हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट है इसके सामने यहाँ पे अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। सोसाइटी की तरफ से जब इसका पोजेशन ऑफर होगा और तब तक लाजमी ये कंफर्म नहीं है कि इंटरचेंज तब तक ओपन होगा या नहीं होगा, पर बहरहाल यहाँ पे पोजेशन अगर ऑफर होता है तो इसका जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा वो मिलेगा Overseas Central के मेंबर्स को, स्पेसिफिकली चार मरला आठ मरला कमर्शियल प्लॉट के मेंबर्स को। उसकी वजह यह है कि चार मरला आठ आठ मरला कमर्शियल प्लॉट जो हैं वो सोसाइटी की तरफ से बड़े लिमिटेड प्लॉट्स लॉन्च किए गए थे। कोई ये नहीं था कि जिस तरह रेजिडेंशियल प्लॉट्स होते हैं कि नंबर में ज़्यादा होते हैं। I think छः या सात रेजिडेंशियल प्लॉट्स के कंपैरिजन में एक कमर्शियल प्लॉट के रेट्स होते हैं। यानी कि अगर लेट्स रेजिडेंशियल प्लॉट चौबीस लाख का है तो कमर्शियल प्लॉट अगर आप चार मरला का लगाएं तो एक करोड़ पाँच लाख जमा forty four twenty four to twenty two lakh rupees, तो तकरीबन आपके जाके कॉस्ट पड़ती है one point two seven crore की कॉस्ट पड़ती है आपको चार मरला कमर्शियल में। और आठ मरला की बात करें तो तकरीबन two point two five crore की कीमत बनती है आपकी आठ मरला कमर्शियल की विदाउट प्रॉफिट। तो यहाँ पर सोसाइटी की तरफ जब अर्ली स्टेज में पोजीशन ऑफर किया जाएगा तो डेफिनेटली जिन मेंबर्स ने अर्ली स्टेज में यहाँ पर इन्वेस्ट किया था तो सबसे ज़्यादा बेनिफिटेड वो वाले मेंबर्स होंगे। गूगल अर्थ पे अभी तक इसकी इमेजेस अपडेट नहीं हुई, जब वो इमेजेस अपडेट होंगी तो उसके हवाले से मैं आपको बाद में दोबारा वीडियो बना के अपडेट कर दूंगा। फॉर द टाइम बीइंग जिस इस वीडियो बनाने का मकसद ये था कि जो रिसेंट डेज़ में एक मंथ में सबसे ज़्यादा अगर आप चेंजेस देखें डेवलपमेंट वाइज तो आपको Overseas Central के इस मेन बुलेवर्ड पे डेवलपमेंट नज़र आती है। Again back to real time footage और इस अपनी स्क्रीन पे दोबारा Overseas Central के साथ लेफ्ट साइड पे जो ब्लॉक ए की लैंड है और इसके साथ राइट साइड पे जो आगे मूव करती है लैंड जो इसकी हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट की plus overseas central Harmony Park block की लैंड है वो आप देख सकते हैं। अभी ये जो लैंड है इसकी सिर्फ ब्राउनिंग हुई है, इस साइड पे ऐसा कोई बड़ी मैसिव डेवलपमेंट आपका स्ट्रीट का लेआउट प्लान या इस तरह कोई चीज़ including sector A, sector B, sector C, यहाँ पे ऐसा कोई जो स्ट्रीट्स की लेआउट प्लान है जो उनकी कटिंग है वो काम अभी स्टार्ट नहीं हुआ। बाकी जो 400 फीट रोड की एक्सेस जहाँ तक है वो मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा। और जो इस ring road की एक्सेस है ये तमाम सेक्टर ए से लेके डॉक्टर इनक्लेव तक प्रॉपरली इसकी एक्सेस मौजूद है। बीच में कुछ पार्ट्स ऐसे हैं, कुछ पॉकेट्स ऐसे हैं जहाँ पर शायद सोसाइटी के पास लैंड प्रोक्योर्ड नहीं है, वो एरिया ग्रीन है, ब्राउन नहीं हुआ। बाकी तमाम का तमाम एरिया जो है ब्राउन हो चुका है। और आपके सामने भी आपने वीडियो में काफ़ी हद तक देख भी लिया है कि बहुत सारे पार्ट पे सोसाइटी की तरफ से लेआउट प्लान जो है उसके ऊपर जो ब्लैक टॉप तक काम है वो मुकम्मल, ब्लैक टॉप तक का काम मुकम्मल हो गया है। बाकी जो फाइनल स्टेप है वो है हॉर्टिकल्चर और प्लस जो कारपेटिंग और स्ट्रीट लाइट्स का लगना वो विद द पैसेज ऑफ टाइम साथ साथ चलता रहेगा, जैसे बाकी ब्लॉक्स में चलता रहेगा। इस तरह ये कि मेन एक आपको होता है कि एक जगह पे डेवलपमेंट और पोजेशन देख डेवलपमेंट मुकम्मल करके आपको सोसाइटी की तरफ से पोजेशन ऑफर हो जाए। तो इस वक्त Overseas Central में ring road से एडजेसेंट जो प्लॉट होंगी वहाँ पर सोसाइटी इस पोजीशन में है कि वो अपने मेंबर्स को यहाँ पे पोजेशन ऑफर कर सके, वो अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकें। याद रहे कि ये प्लॉट बड़े नॉमिनल कॉस्ट पे लॉन्च किए गए थे। पहले इनिशियली जो ओल्ड रेट थे एक करोड़ बारह लाख रुपए का आठ मरला कमर्शियल था, फिर बाद में रेट रिवाइज किए गए एक करोड़ चौवन लाख का कमर्शियल हुआ और उसके बाद जो लेटेस्ट रेट थे थर्ड रेट्स उसमें कमर्शियल के रेट थे एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपये। एक करोड़ बारह लाख वाले प्लॉट जो हैं तकरीबन तमाम के तमाम प्लॉट मुकम्मल उनकी इंस्टॉलमेंट का टाइम ख़त्म हो गया है, मुकम्मल पोजीशन पे अवेलेबल है, मुकम्मल कॉस्ट पे अवेलेबल हैं। यानी आपने उसके मुकम्मल चार्जेस पे करने हैं प्लस जो प्रॉफिट है जो भी जिस ब्लॉक में बैलेटेड है या नॉन बैलेटेड है या जो भी उसके सर्कमस्टांसेस हैं वट एवर द केस में भी आपने उसकी हंड्रेड परसेंट अमाउंट मुकम्मल करनी है तब आपको सोसाइटी की तरफ से ट्रांसफरेबल होगा। जहाँ तक बात है एक करोड़ पचहत्तर लाख वाले प्लॉट की price one point seven five five crore की, एक करोड़ पचहत्तर लाख पचास हज़ार वाले प्लॉट की प्राइस, तो इसमें भी सोसाइटी की तरफ से आपके पास ऑप्शन है। आप फिफ्टी परसेंट पे अगर two thousand twenty two twenty twenty का प्लॉट है तो आप पचास परसेंट पे ट्रांसफ़र करा सकते हैं। बाकी जो बैलेटेड प्लॉट है वो सोसाइटी की तरफ से ये रूल है कि आप एटी परसेंट पर मिनिमम ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। तो बैलेटेड प्लॉट के जो मेंबर्स हैं उनको ऑप्शन है कि वो प्लॉट बेचें तो अच्छे प्रॉफिट पर सेल भी कर सकते हैं और अगर चाहें तो अपने प्लॉट को आने वाले दिनों में पोजेशन लेके इस पर इटसेल्फ कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट कर सकते हैं।
याद रहे कंस्ट्रक्शन के रेट जितने भी एक्सपेंसिव हो जाएं तो कमर्शियल पे इतना ज़्यादा इफेक्ट कंस्ट्रक्शन का नहीं आता, क्योंकि कमर्शियल का जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली लिंक होता है कंस्ट्रक्शन के साथ कमर्शियल प्लॉट का, वो होता है ग्रे स्ट्रक्चर तक का। बाकी जो काम होता है वो जब टेनेंट आते हैं वो ऑटोमेटिकली खुद उसको अपने एंगल से रेनोवेट करते हैं, अपने लिहाज से रेनोवेट करते हैं, तो उसमें आपकी जो कॉस्ट होती है काफ़ी हद तक बचत हो जाती है। रेजिडेंशियल प्लॉट में कंस्ट्रक्शन का रेट काफ़ी ज़्यादा, जो मटीरियल कॉस्ट पिछले दिनों ज़्यादा हुई है, जो आमतौर पर थ्री फिफ्टी थ्री सेवेंटी सीमेंट की बोरी थी, आज के रेट में ग्यारह सौ तीस रुपये की बोरी है। और स्टील की अगर बात करें तो एक लाख पाँच हज़ार टन से फोर्टी ग्रेड स्टील जो है वो उठ के इस वक्त मार्केट में सवा दो लाख से दो लाख पचास हज़ार के दरमियान आपको स्टील का रेट मिलता है पर टन का। तो उसमें काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए हैं, but as compare to other than that बाकी जो कंस्ट्रक्शन की मटीरियल हैं उसमें ग्रे स्ट्रक्चर के लिहाज से आपको बेनिफिट होगा अगर आप कमर्शियल प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन करते हैं तो। तो उन मेंबर्स के लिए है जिनके पास प्लॉट्स अपने मौजूद हैं और उनके पास इतने फंड्स भी हैं कि वो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं, तो I would recommend them, rather I would urge them कि लाजमी अपने प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन करें, क्योंकि लॉन्ग टर्म आपको जाके ये प्लॉट बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा in terms of rental value, क्योंकि इस प्लॉट की लोकेशन आपको बैकग्राउंड में जो खैरी मुरत रेंज है प्लस सामने वाली साइड पे मोटरवे, तो इस तरह के व्यू के साथ आपको प्लॉट इतनी कम प्राइस में मिलना नियर टू इम्पॉसिबल है। So viewers this was it from today. अगर आपको कैपिटल स्मार्ट या Lahore Smart City बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।